हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel L W D job में। गवर्नमेंट job की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए काफ़ी अच्छी news आई है। पीआरटी टीजीटी की पोस्ट के लिए सीटेट पास अभ्यर्थियों को एक बहुत बड़ा मौका मिल रहा है। छब्बीस हज़ार पदों पर जो है ये vacancy निकाली गई है। ये vacancy जो है वो झारखंड सरकार की तरफ से आई है। आवेदन पहले स्टार्ट हो चुके थे, बट यहाँ पर जो है अदर स्टेट के कैंडिडेट बिल्कुल भी फॉर्म अप्लाई नहीं कर पा रहे थे क्योंकि यहाँ झारखंड टेट मांगा गया था। बट अब ये जो है बिल्कुल हटा दिया गया है। सीटेट अभ्यर्थियों को जो है वो बिल्कुल मौका मिल रहा है। मैं आप लोगों को एक news दिखा देती हूँ जिससे आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। छब्बीस हज़ार पदों पर यह vacancy है। बहुत बड़ी संख्या में पहले जो है vacancy बिहार में आई और बिहार में जो है वो काफ़ी कैंडिडेट को, अदर स्टेट के कैंडिडेट को जो है मौका मिला है, सिलेक्शन हुआ है। तो ऐसे में जो है अब झारखंड सरकार की तरफ से जो है एक बहुत बड़ी संख्या में जो है वो vacancy आई है। ये news जो है वो आप देख लें ताकि सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। झारखंड हाईकोर्ट का बड़ा फैसला, सहायक आचार्य नियुक्ति परीक्षा में सीटेट पास अभ्यर्थी होंगे शामिल। बाहरी अभ्यर्थियों को यानी अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं उनको तीन साल में पहले प्रयास में ही पास करनी होगी जेटेट परीक्षा। तो यहाँ पर क्या हुआ था कि एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो गए थे और यहाँ पर वन टू फाइव के टीचर्स के लिए जेटेट paper वन मांगा गया और सिक्स टू एट्थ के लिए मांगा गया जेटेट paper टू। ऐसे में जो है दो हज़ार सोलह के बाद से जो है झारखंड टेट हुआ ही नहीं है, तो अभ्यर्थी फॉर्म ही नहीं फिल कर पाए। ठीक है, तो अब जो है यहाँ पर झारखंड हाईकोर्ट ने बुधवार को सीटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी संघ की ओर से दायर जनहित याचिका पर बड़ा फैसला सुनाया है। चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा और जस्टिस आनंदा सेन की खंडपीठ ने करीब छब्बीस हजार एक पदों पर सहायक आचार्य की होने वाली नियुक्ति परीक्षा में सीटेट पास अभ्यर्थी या पड़ोसी राज्य से अगर टेट भी क्लियर किया है तो पास अभ्यर्थियों को शामिल होने की अनुमति दे दी है। जब झारखंड test टेट हुआ ही नहीं है तो ऐसे में अभ्यर्थी जो है फॉर्म फिल करें तो करें कैसे? तो ऐसे में जो है सीटेट पास अभ्यर्थियों को और पड़ोसी राज्य से टेट पास अभ्यर्थियों को बिल्कुल मौका मिल रहा है। हाईकोर्ट ने कहा है कि यदि इन अभ्यर्थियों की नियुक्ति हो जाती है, मान लीजिए आपका सिलेक्शन हो जाता है, एक ही एग्जाम होगा, जैसे बिहार में एक ही एग्जाम जो है कर दिया गया था, ऐसे ही यहाँ पर एक ही जो है paper होगा। तो अगर नियुक्ति हो जाती है तो उन्हें तीन साल के भीतर प्रथम प्रयास में जेटेट की परीक्षा पास करनी होगी। मान लीजिए कि झारखंड सरकार तीन साल में जेटेट परीक्षा आयोजित ही नहीं करती है, तब भी आप जो है परमानेंट ही है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो है आपकी कोई मिस्टेक नहीं है, जेटेट का जो एग्जाम है वही आयोजित नहीं किया गया, तो अभ्यर्थियों पर यह शर्त जो है वो लागू नहीं होगी। अभ्यर्थियों को सहायक आचार्य परीक्षा की तैयारी के लिए तीन माह का समय दिया जाएगा और यहाँ पर जो है समय भी मिल रहा है तैयारी करने का तीन माह का। ठीक है, कोर्ट ने कहा सरकार हर साल जेटेट परीक्षा आयोजित करे और कोर्ट ने मामले को जो है निष्पादित कर दिया है।
तो यहाँ पर जो है परीक्षा की तैयारी के लिए भी जो है तीन महीने का समय मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर जो है आपकी job भी लगेगी और साथ में आपको आ, समय भी मिलेगा कि जेटेट के एग्जाम जो है आप क्लियर कर सकें। याचिकाकर्ता का कहना था कि झारखंड सरकार ने वर्ष दो हज़ार सोलह के बाद टेट परीक्षा तो ली ही नहीं, लेकिन राज्य में शिक्षक नियुक्ति परीक्षा शुरू हो गई, इसलिए शिक्षक नियुक्ति में सीटेट पास अभ्यर्थियों को भी शामिल होने दिया जाए। झारखंड सरकार सीटेट परीक्षा का भी जो है आयोजन कराए। तो थोड़ा सा जो है मैं आप लोगों को बता देती हूँ, गवर्नमेंट ऑफ झारखंड की तरफ से जो है vacancy आई थी। तो यहाँ पर जो है यहाँ आप देख सकते हैं वन टू फाइव के टीचर्स के लिए, सहायक आचार्य के लिए सैलरी जो है वो काफ़ी अच्छी है, गवर्नमेंट job है, PERMANENT GOVT है, ठीक है, ये तो आपको पता ही है। तो यहाँ पर प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्षीय डिप्लोमा और स्नातक या फिर ट्वेल्थ आपका है तो बिल्कुल आप लोग यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। वन टू फाइव के लिए जो है बीएड वाले भी जो है अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर नीचे क्या लिखा हुआ था कि झारखंड सरकार द्वारा कक्षा एक से पाँच के लिए आयोजित शिक्षक पात्रता परीक्षा जेटेट में उत्तीर्ण होना जरूरी होगा। तो अब ये जो है ये कंपलसरी नहीं है, यहाँ पर जो है सीटेट को भी जो है मान्यता दे दी है कि सीटेट जो है अगर आपका क्लियर है सीटेट paper वन तो भी आप जो है यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से जो है यहाँ पर क्लास सिक्स टू एट्थ के लिए साइंस, मैथ, सामाजिक विज्ञान बहुत सारे सब्जेक्ट थे। तो मैंने नोट, जैसे ही नोटिफिकेशन जारी हुआ था वीडियो बिल्कुल बनाया था। अभी दोबारा से वीडियो जो है वो बना दिया जाएगा जब ऑनलाइन एप्लीकेशन दोबारा स्टार्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर जो है सिक्स टू एट के लिए क्या कहा गया था कि यहाँ पर भी जो है प्रारंभिक प्रारंभिक शिक्षा में अगर दो वर्षीय डिप्लोमा है आपके पास या फिर बी ए बी एड है, बी एस सी बी Ed है, वो भी अप्लाई कर सकते हैं सिक्स टू एट्थ के लिए। यहाँ पर भी जेटेट मांगा गया था, लेकिन अब जो है सीटेट paper टू बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। फीस जो है वो ज़्यादा नहीं लग रही थी। फीस की अगर मैं बात बताऊं यहाँ पर तो फीस जो है मात्र सौ रुपये लग रही थी। ये देखिए यहाँ पर परीक्षा शुल्क जो है ज़्यादा नहीं है, सौ रुपये मात्र है और झारखंड के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए जो है यहाँ पर छूट दी गई है। तो सौ रुपये भी जो है वो जनरल कैटेगरी के लिए और अदर स्टेट के कैंडिडेट के सौ रुपये ज़्यादा नहीं है, ठीक है। तो जैसे ही ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होंगे दोबारा से, क्योंकि पहले स्टार्ट हुआ था और उसके बाद जो है जब फॉर्म ही नहीं आए स्टूडेंट्स के, क्योंकि जेटेट हुआ ही नहीं दो हज़ार सोलह के बाद, तो ऐसे में दोबारा से जो है इनको नोटिफिकेशन निकालना होगा नए तरीके से, ताकि जो है स्टूडेंट्स फॉर्म फिल कर सकें, ठीक है। तो पहले जो है रजिस्ट्रेशन आठ आठ दो हज़ार तेईस से लेकर और सात सितंबर दो हज़ार तेईस तक चल रहे थे। अभी दोबारा से जो है नोटिफिकेशन आएगा, वैसे ही जो है बिल्कुल आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.